आज के वीडियो में हम squares and square roots exercise 6.3 and question number six का first second and third part करेंगे ओके सो क्वेश्चन क्या कह रहा है? For each of the following numbers यहाँ पे तीन नंबर्स हैं, ठीक है? Find the smallest whole number ठीक है? Find the smallest whole number whole number क्या होते हैं? जो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं इन्फिनिटी तक जाते हैं, ठीक है? Find the smallest whole number by which it should be divided so as to get a perfect square ठीक है? यहाँ पे ये एक नंबर दिया है, मान लो फ़र्स्ट की बात करते हैं, ठीक है? तो इसके लिए हमें एक स्मॉलेस्ट होल नंबर मतलब ज़ीरो से लेकर इन्फिनिटी के बीच में एक नंबर है नंबर है जो जिसमें से हमें सबसे स्मॉलेस्ट नंबर ढूंढ निकालना है, जिससे क्या हो कि जिसको हम इसमें इस संख्या में डिवाइड करेंगे, ठीक है? एक हमें नंबर ढूंढना है छोटे से छोटा, जिसको हम 252 से डिवाइड करेंगे और क्या बन जाएगा? ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है? तो कहने का मतलब ये है कि 252 में छोटी सी छोटी ऐसी कौन सी संख्या होएगी जिससे हम डिवाइड करने, करें और ये क्या बन जाए, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ये कह रहा है, ठीक है? तो वही हमें एक छोटी सी छोटी संख्या बतानी है। Find the smallest, okay, smallest number, smallest whole number, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें एक और क्वेश्चन क्या दिया है, परफेक्ट स्क्वायर तो बनना बन ही जाएगा, इसको जो छोटा नंबर मिल जाएगा उसके उससे डिवाइड करने के बाद, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है कि also find the square roots of the square number so obtained, ठीक है। जो आपको यहाँ पे इस, इस नंबर में डिवाइड करने के बाद जो परफेक्ट स्क्वायर मिलेगा ना, तो उसका हमें स्क्वायर रूट भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। स्क्वायर रूट फाइंड करना है, square root find the smallest number, ठीक है। दो चीज़ें हमें ढूंढ निकालनी है इस क्वेश्चन में। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। 252, ठीक है। मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी अगर परफेक्ट स्क्वायर होगा ना, ठीक है, तो हमें परफेक्ट स्क्वायर ही बताना है ना, should be a perfect square, ठीक है। तो क्या कहते हैं, जो भी अगर परफेक्ट स्क्वायर होगा ना, उसमें इसके फैक्टर्स में, उसके प्राइम फैक्टर्स में पेयर्स बन रहे होंगे, ठीक है, तो वही परफेक्ट स्क्वायर होगा। चलिए इसके भी हम फैक्टर्स निकाल के देख लेते हैं। 252 के लिए पेयर में आने चाहिए, बस ये बस याद रखने रखना हमें। टू देखिए वंस पे टू है, मतलब लास्ट डिजिट यहाँ पे टू है, तो टू से इजीली कट जाएगा, इसलिए मैंने टू से यहाँ से स्टार्ट किया। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर से लास्ट में सिक्स है जो कि टू के टेबल में आता है, तो ईजिली जाएगा। टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, अब लास्ट में थ्री है, थ्री के टेबल से जाएगा क्योंकि स्टार्टिंग में सिक्स भी है ना। थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, अब ये थ्री से जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो जो है दो बार आ गया, एक दो का पेयर बन गया, तीन का भी बन गया, लेकिन सेवन का नहीं बना, ठीक है।
तो अब अब हमें क्या करना पड़ेगा? तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है कि किस संख्या से हम डिवाइड करना है, हमें डिवाइड करना है, ठीक है? याद रखना है कि हमें डिवाइड करना है। एक चीज़ बताऊँ आपको, ठीक है? फोर क्या है? एक परफेक्ट स्क्वायर है है कि नहीं? टू का अगर स्क्वायर करोगे तो फोर आएगा ना, एक परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। अगर मैं ये कह दूँ कि फोर में मान लो तीन का मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, अब ये ट्वेल्व हो गया, ठीक है। तो अभी क्या ये फोर परफेक्ट स्क्वायर तो नहीं रहा, क्योंकि ये ट्वेल्व हो चुका है थ्री का मल्टीप्लाई करने के बाद। तो अब मैं इसमें आपसे पूछूँ कि ट्वेल्व में हम किसका डिवाइड कर दें कि जिससे ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ठीक है। आपको पता है तीन से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे तीन से डिवाइड कर दो, फोर आ जाएगा, ये फिर से बन गया, है कि नहीं? फोर आपका एक फिर से एक परफेक्ट स्क्वायर बन चुका है। सेम चीज़ देखिए हमें यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। ये देखिए दोनों बढ़िया थे, ठीक है। ये दोनों का पेयर बन रहा था, यहाँ से एक परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है, क्योंकि पेयर जब जब आएंगे तो एक परफेक्ट स्क्वायर बनेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सेवन एक्स्ट्रा आ गया है, ठीक है। जिस तरह से यहाँ पे थ्री एक्स्ट्रा आ गया तो थ्री को यहाँ पे हमने डिवाइड कर दिया था, ठीक है। देखिए इसको मैं लिखना चाहूँ तो यही तो लिखूंगा, two square into three square into seven, ठीक है। जिस तरह से ये लिखा है, तो इसमें हमें करना क्या है, इसको लास्ट वाले को हटाना है तो क्या करना है, डिवाइड कर देना है, तो आपका परफेक्ट स्क्वायर निकल आएगा, है कि नहीं? ओके, तो जो हमारी संख्या थी 252, ओके, ये 252 कैसे आएगी, इसका सब में आपस में मल्टीप्लाई होगा तभी तो 252 आई है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि सेवन से यहाँ पे डिवाइड कर देना है, ओके। तो सिंपल है, थोड़ा नीचे कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। अब हमें सेवन से यहाँ से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा एक परफेक्ट स्क्वायर बन के निकल आएगा, ठीक है। सेवन सेवन क्या होगा, सेवन टू ज़ा फोर, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ओके, फोर हुआ फोर्टी टू, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, ठीक है। थर्टी सिक्स आया, थर्टी सिक्स देखिए एक परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं, बिल्कुल है, सिक्स का परफेक्ट स्क्वायर है ये, ओके। पहला तो आपका आंसर आ गया सेवन है, जो छोटी से छोटी संख्या। दूसरा आपका परफेक्ट स्क्वायर भी आ चुका है, perfect square also find the square root, ठीक है, ऑफ the numbers obtain, ठीक है। तो इसका थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट क्या होगा, यही तो बोल रहा है दूसरे क्वेश्चन में कि find the square root of the obtain number, तो ये यही हमें नंबर मिला, इसका स्क्वायर रूट क्या हुआ, सिक्स हुआ, है कि नहीं, सिंपल। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसी तरह से ही करेंगे सेकंड भी।
Two nine two five, last में फाइव है तो फाइव से जाएगा सबसे पहले, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर फोर फोर फोर्टी टू आया, फोर एट ज़ा फोर्टी, ट्वेंटी फाइव, फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर से फाइव से जाएगा, लास्ट में फाइव है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। अब ये फाइव से नहीं जाएगा, अब ये किससे जाएगा, ओके सॉरी, अब ये थ्री से जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ओके थ्री नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ओके फिर से ये थ्री से जाता हुआ दिख रहा है, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, अब लास्ट में ये थर्टीन से ही जाएगा, ठीक है। देखिए ये पेयर बन गया, ये पेयर बन गया, ये नंबर एक्स्ट्रा आया है, ठीक है। तो करना क्या था हमें, टू नाइन टू फाइव कब आया है, जब फाइव का स्क्वायर हुआ है, थ्री का स्क्वायर हुआ है और थ्री एक्स्ट्रा आ गया है, ठीक है, ये एक्स्ट्रा आया है और यही नंबर आपका क्या हुआ, स्मॉलेस्ट नंबर होगा, जिसको आप डिवाइड करोगे किसमें, टू नाइन टू फाइव में, ठीक है, जिससे हमें एक परफेक्ट स्क्वायर मिल जाएगा जो क्वेश्चन कह रहा था, ठीक है। तो थर्टीन टू ज़ा थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स हुआ, ठीक है, फिर थर्टी टू हुआ, फिर दोबारा से थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स हुआ, फिर सिक्स वजह से और कितना आएगा, सिक्सटी फाइव, थर्टीन फाइव से सिक्सटी फाइव हो गया, ओके, फिर छूट गया ये, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये सब पेयर में आए थे, ठीक है, तो ये स्क्वायर था, हर का फाइव का भी पेयर बन गया था, थ्री का भी पेयर बन गया था, लेकिन थर्टीन का नहीं बना था जो कि एक्स्ट्रा था। तो यही इसका छोटे से छोटा नंबर था जिसको हम डिवाइड करेंगे, जिससे ये नंबर जो है परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। देखिए मैंने इसमें थर्टीन का डिवाइड किया और ये परफेक्ट स्क्वायर बन चुका है। ओके, टू टू फाइव कितने का स्क्वायर रूट बना ये, फिफ्टीन का। ओके, तो हम इसका लास्ट क्वेश्चन भी कर लेते हैं, थर्ड वन। ओके, यहाँ पे आई थिंक यहाँ पे आ जाएगा सब, थ्री नाइन सिक्स है, ठीक है। सेम जो अभी तक करते आए हैं, फैक्टर्स निकालेंगे, पेयर देखेंगे, टू से इजीली जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, लास्ट में एट है तो इजीली जाएगा, टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन। ओके, थ्री से जाएगा, थ्री थ्री, फिर थ्री से जाएगा इलेवन, फिर इलेवन से जाएगा वन टाइम, ठीक है। टू के पेयर बन गए, थ्री के ही बन गए, लेकिन इलेवन का नहीं बना, ठीक है। तो थ्री नाइन सिक्स कब आया है, टू का स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है, लेकिन इलेवन अकेला है, तो इसका मतलब है कि स्मॉलेस्ट नंबर इलेवन होगा जिसको हम थ्री नाइन्टी सिक्स में डिवाइड करेंगे और क्या बन जाएगा, ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, ओके, सिक्स बचा, इलेवन सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो और जो नंबर हमें मिला है उसका हमें परफेक्ट स्क्वायर बताना है, तो इसका हमने स्क्वायर रूट किया, सॉरी इसका हमें स्क्वायर रूट बताना है, इसका स्क्वायर रूट किया तो इसका स्क्वायर रूट क्या होता है, थर्टी सिक्स का सिक्स ही होता है, ओके। होप सो आपको ये तीनों के तीनों क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.